लिए। लेकिन रामचरितमानस को पढ़ने में क्या मिलेगा? मैं बता रहा हूं क्या मिलेगा। अखबार को तुम पढ़ना, अखबार में जितनी भी खबरें होंगी जगत से संबंधित होंगी। बोलो होंगी कि नहीं होंगी? चाहे देश की खबर हो और चाहे विदेश की खबर हो, जगत संबंधी ही खबर उसमें छपी होगी, उसी को आप पढ़ेंगे। हाँ, किसी संत का कोई विचार छोटा सा आ जाता है कभी-कभी, तो कोई मायने नहीं रखता है। छोटा सा विचार किसी ने डाल दिया अपना, वो भी उसके एक प्रचार का माध्यम है, सीधी सी बात है ना। क्योंकि किसी भी संत महात्मा के विचार को विस्तार पूर्वक कोई पेपर नहीं देता, कोई अखबार नहीं देता है। लेकिन जगत से संबंधित अगर कोई घटना घटी है तो बहुत लंबे विस्तार से उसको प्रकाशित किया जाता है, उस पर बहुत लंबा चौड़ा विस्तार दिया जाता है। लेकिन किसी संत महात्मा के विचार अगर लंबे भी उस महात्मा ने बहुत बड़े विचार दे दिए तो शॉर्ट कर दिया जाता है, छोटे से एक सामान उसमें दो चार शब्दों में किसी एक पेज पर दे दिया जाता है। इसलिए क्योंकि संसार के प्रति आकर्षण है लोगों का। किसके प्रति आकर्षण है? संसार के प्रति आकर्षण है, लेकिन संसार बनाने वाले के प्रति आकर्षण कम है। और यदि संसार बनाने वाले के प्रति आकर्षण है तो आप जैसे भक्तों का है। क्या इस भायंदर पूर्वी मुंबई में इतने ही लोग रहते हैं जितने यहां बैठे हैं? अभी एक एक घर से एक एक व्यक्ति आ जाए तो इस प्रांगण में जगह कम पड़ जाएगी। एक घर से एक ही व्यक्ति, पूरे भायंदर पूर्वी मुंबई का एक घर से केवल एक व्यक्ति आ जाए तो ईमानदारी से बताओ बैठाने की व्यवस्था में समस्या खड़ी हो जाएगी कि नहीं? लेकिन मैं दावे के साथ कह रहा हूं, विश्वास के साथ कह रहा हूं कि अगर संसार बनाने वाले के प्रति समर्पण है तो आप जितने भी राम कथा में भक्त बैठे हैं उन सबके जीवन में है, तभी तो आप घर द्वार छोड़ करके आ गए। किसी ने आने के लिए आपको मजबूर नहीं किया है, आपकी श्रद्धा ही आपको खींच करके लाई है। बोलो लाई है कि नहीं? कोई साधन नहीं भेजा गया आपके घर पर, केवल सूचना प्रचार पत्रों के माध्यम से पहुंची है।
लेकिन आप सब संसार बनाने वाले अथवा परमात्मा के प्रति श्रद्धा रखते हो, इसलिए आप घर द्वार व्यापार था। आप भी सोच रहे होगे कि स्वामी जी ने उसको पूरा क्यों नहीं किया। अखबार की बात कह रहा था मैं, पेपर की बात, कि पेपर में जितनी खबरें होती हैं वो सब संसार से संबंधित होती हैं, जगत से संबंधित। लेकिन जगत से संबंधित खबरें पेपर में होती हैं। पेपर जब हाथ में आता है तो उसकी कीमत दस रुपए की होती, और जैसे ही तुमने खबरें पढ़ी और पढ़ने के बाद फिर वो पेपर दस रुपए का नहीं होता है, ना पेपर होता, रद्दी। क्यों भाई, वो क्या हो जाता है? रद्दी। उसका नाम हो गया पेपर नहीं है वो, ना उसमें दस रुपया का मूल्य है उसका और ना पेपर है उसका, नाम हो गया रद्दी। हो गया रद्दी कि नहीं? अच्छा एक बात बताओ, रामायण आप पढ़ते हो, बोलो पढ़ते हो? आपके बाप के बाप ने रामायण पढ़ी, पढ़ी कि नहीं पढ़ी? और वही रामायण आपके बाप के बाप ने पढ़ी और आपके बाप ने पढ़ी, आपने पढ़ी, आपके खास ने पढ़ी, लेकिन बराबर वही रामायण पढ़ते जाते हो, बोलो पढ़ते जाते हो कि नहीं? लेकिन रामायण आपको पुरानी लगती है कि नई नूतन लगती है? बोलो जल्दी। आपको नई नूतन लगती है रामायण कि हमें आज पढ़ी, हमने कल फिर पढ़ना चाहिए, परसों फिर पढ़ना चाहिए, रोज पढ़ना चाहिए, हमें रामायण जरूर पढ़नी चाहिए, भागवत का पाठ जरूर करना चाहिए, गीता हमें जरूर पढ़नी चाहिए। क्या आप कभी ये सोचते हो कि रामायण पुरानी हो गई? बोलो भाई। और सुन लो, पेपर जब तक पढ़ा नहीं है तब तक उसकी कीमत है, पढ़ने के बाद रद्दी। और रामायण जब तक पढ़ी नहीं है तब तक वो केवल पुस्तक है, और रामायण को आपने जैसे ही पढ़ लिया वैसे ही वो ग्रंथ बन जाता है प्यारे, कि ये तो मुझे ग्रंथ मिल गया। बोलो अंतर आया कि नहीं आया? समझ गए हो कि नहीं समझ गए हो? और सुन लो हमारी बातें, क्योंकि हम जगत और जगदीश इन दोनों में क्या अंतर है? जगत और जगदीश इन दोनों में क्या अंतर है? अखबार की कीमत घटी पढ़ने के बाद, ग्रंथ की कीमत बढ़ी। क्यों बढ़ी ग्रंथ की कीमत? अखबार की कीमत क्यों घटी? अखबार जगत से जुड़ा है इसलिए वो नश्वर हो गया। बोलो हो गया कि नहीं? अखबार जगत से जुड़ा है इसलिए वो नश्वर हो गया, और रामायण जगदीश से जुड़ी है इसलिए वो अमर हो गई है। ग्रंथ जगदीश से जुड़े हैं इसलिए वो अमर हो गए।
अंतर आया कि नहीं आया? अब बोलो भाई, जगत में रहो, हम ये नहीं कहते जगत से जुड़ो, जगत में रहो, लेकिन जगत में रहते हुए भी हम जगदीश को न भूलें। जैसे कमल कीचड़ में पैदा जरूर होता है, लेकिन कीचड़ई में बना रहता है कि निकलने का प्रयास करता। बोलो जल्दी जल्दी बोलो। ये माइक थोड़ा सा इधर उधर हो जाता है, क्या करें, चलो कोई बात नहीं है, माइक ही तो है बेचारा, हैं? क्यों भाई? अरे थोड़ा हाथ लग जाता है बेचारा, थोड़ा हट जाता है। वो आज का आदमी हाथ लग जाए चाहे बात लग जाए, हटता ही नहीं वो। क्यों भाई? आदमी ही इतना अकड़ा मकड़ा रहता कि चाहे हाथ लगे चाहे बात लगे, वो हटता ही नहीं। क्यों भाई? लेकिन ये माइक जो है थोड़ा सा हाथ लगता है हट जाता है। इससे भी तो शिक्षा मिल रही है कि नहीं मिल रही? बोलो भाई, शिक्षा मिल रही है कि नहीं? है? सड़क पर चलते हो, किसी इंसान से रास्ता पूछो कि भैया हमको एयरपोर्ट जाना है, जरा रास्ता बता दो। चले जाओ, क्या रास्ता बताएं, आगे जाके पूछना। आगे वाले से पूछता, वो भी कहता आगे जाके पूछ लो। और जब आगे जाके पूछता आगे वाले से, तो कहते आगे जाके पूछ लो, तो वो कहता क्या समुद्र में कूद जाऊं? आखिर जो भी कहता है, जिससे भी रास्ता पूछता हूं, आगे वाले से पूछो, आगे वाले से पूछो, आगे वाले से पूछो। संतोषजनक जवाब इंसान नहीं देता है। लेकिन ईमानदारी से बताओ, अगर रास्ते में प्रशासन की व्यवस्था के माध्यम से अगर कहीं एक पट्टी पर छत्रपति शिवाजी छत्रपति शिवाजी हवाई अड्डा लिखा हुआ है और निशान बना हुआ है, ईमानदारी से बताओ वो निशान संतोष देता है कि नहीं देता है? वो इशारा जो हुआ है उससे आपको हवाई अड्डा मिल जाता है कि नहीं? एक इशारे से आप बस अड्डे पर पहुंच जाते हो, दूसरे इशारे से आप एयरपोर्ट पर पहुंच जाते हो, तीसरे इशारे पर आप अपनी फैक्ट्री में पहुंच जाते हो, चौथे इशारे पर आप अपने मित्रों के घर पहुंच जाते हो। लेकिन इंसान ने उत्तर संतुष्टिजनक नहीं दिया, संतोषजनक उत्तर नहीं दिया, उसने तो हताश और निराश किया। मुझे लगता है कि ये जो सड़क पर संकेत हैं, ये संकेत हमें सांत्वना देते हैं, लेकिन इंसान हमें सांत्वना नहीं दे पा रहा है, क्योंकि इंसान के जीवन में संस्कारों का अभाव है, इसलिए वो संतुष्टि नहीं दे पा रहा है, संतोष नहीं दे पा रहा है। रोड के हर मील पर लिख देना ये इबादत है, नापाक जिंदगी को मंजिल नहीं मिलती। इसलिए पवित्र भाव लाओ, पवित्र सोच बनाओ और सुंदर विचारधारा से आज जगत को जगदीश में समझकर अपना कल्याण करो। जगत में पैदा होता है कमल, कीचड़ में पैदा होता है कमल, लेकिन कीचड़ से निकल करके जल तक पहुंचता है कि नहीं? और जल से भी ऊपर उठकर सूर्य का प्रकाश पाके खिलता है कि नहीं खिलता है? और इतना खिलता है, इतना खिलता है कि हजारों की संख्या में पुष्पों की वैरायटी हैं, वो भी खिलते हैं, लेकिन कमल जब खिलता है तो वो भगवान के अंगों से जुड़ जाता है। नवकंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारणम, श्री रामचंद्र कृपाल भजमन हरण भव भय दारुणम। बोलो ईमानदारी से वो कमल भगवान बन गया कि नहीं बन गया? ऐसे ही हम तुम सभी भक्तों को बताना चाहते हैं कि जगत में तो जन्म लो, क्योंकि यह कलिकाल मलायतन मन कर देख विचार। ये मलायतन का मतलब है कीचड़ का घर। तो कीचड़ के घर में तुम भले ही पैदा हुए हो, लेकिन कीड़ा बन के मत रहना। संस्कार राम कथा संतों के द्वारा, कथाओं के द्वारा संस्कार प्राप्त करके आप कीचड़ से, जगत रूपी कीचड़ से उठ करके कमल बन करके निर्मल विचारधारा रूपी जल को अपनाते हुए स्वयं सुंदर स्वच्छ विचारधारा को लेकर के आपका व्यक्तित्व खिलेगा और आपका हर अंग ब्रह्ममय हो जाएगा। आपका हर अंग इंसान नहीं भगवान के रूप में इस जगत में सम्मान प्राप्त करेगा। इसलिए मैं कहना।